हेलो फ्रेंड्स, SAFAL STEPS में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। आज के सेशन से हम लोग एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम लोग आपकी First Grade Commerce की UGC NET Commerce की तैयारी के लिए पिछली परीक्षाओं के क्वेश्चन आपको सॉल्व कराएंगे। अब एक बात मैं हमेशा से कहता आया हूँ स्पेसिफिकली राजस्थान की परीक्षाओं के लिए कि राजस्थान में School lecturer या 1st Grade को लेके कुछ कोचिंग संस्थानों ने या कुछ टीचर्स ने एक डरावना माहौल बनाया है कि पेपर ऐसा आता है वैसा आता है। बट आप मेरी बात को ध्यान से सुनिए, आपने फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर को अगर बैलेंस लेके तैयारी की है तो आपका सिलेक्शन होना कहीं से मुश्किल इसमें नहीं है। लेकिन कुछ बच्चे फर्स्ट पेपर पे ज़्यादा ध्यान दे लेते हैं, सेकंड को छोड़ देते हैं। कुछ बच्चे सब्जेक्ट में इतने घुस जाते हैं कि फर्स्ट पेपर में उनके नंबर नहीं आते। वहाँ पर आपको एक संतुलन दिखाना है। सेकंड पेपर की जिम्मेदारी आप मेरे पे छोड़ दीजिए, सेकंड पेपर में एक नंबर नहीं कटेगा आपका। और इस सेकंड पेपर के क्वेश्चंस का स्तर क्या आता है वो मैं हमेशा कहता हूँ कि बहुत ही इजी स्तर के, आसान किस्म के क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए, कोई इतना बड़ा कंपटीशन है, उसमें 100 में से 20 सवाल टफ आने बनते हैं, लेकिन 80 सवाल अगर इजी हैं तो वो पेपर आसान ही कहलाएगा। और ये साक्षात अभी आप मेरे साथ साथ देखेंगे, मैं अभी आप जब आपको क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा आने वाले दिनों में तो आप देखेंगे कि क्वेश्चंस का स्तर किस तरह का है, हम इजीली हैंडल कर पाएंगे। और अगर आपने एक थॉरोली तरीके से क्लास के साथ साथ पढ़ाई की है तो 100% आप कर पाएंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1। अब क्वेश्चंस को मैंने इस तरह से उठाया है कि वो सारे क्वेश्चन जो प्रैक्टिकल हैं, वो सारे क्वेश्चन जिनके अंदर डिफिकल्टी लेवल है थोड़ा, उनको हम पहले ले लें। अगर कोई क्वेश्चन स्टेटिस्टिक्स के हैं तो उनको एक साथ ले लें, कुछ क्वेश्चन अगर मैनेजमेंट के हैं तो उनको एक साथ ले लें, क्योंकि आप जानते हैं कि आपका पेपर जो है कॉमर्स का वो मिक्स्ड आता है। और पहले पुराने टाइम में ऐसे भी क्वेश्चन आया करते थे कि अकाउंटिंग अकाउंटिंग एक तरफ और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एक तरफ, अब ऐसा नहीं आता, मिक्स पेपर आता है। तो मैंने काम काम के क्वेश्चन एक साथ उठा लिए। अब उसके बाद में अगले जो हमारे सेशंस होंगे उसके अंदर बाकी क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आप लोग कोशिश ये कीजिएगा कि मेरे से आगे चलें और जो भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ उसका आंसर मेरे से पहले करने की कोशिश कीजिएगा और मुझे कमेंट में आंसर भी बताइएगा कि आंसर क्या आ रहा है, बाद में मेरे आंसर से मैच कर लेना। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, <clears throat> क्वेश्चन है during 2020-21 insurance premium paid 20,000 including premium of 12,000 per annum paid up to 30 September 2021. What will be the adjustment entry necessary on 31st March 2021? सबसे पहले इस क्वेश्चन को समझते हैं, हिंदी वाले बच्चे भी ध्यान देना कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि 2020-21 का जो वर्ष था उसमें हम लोगों ने इंश्योरेंस प्रीमियम भरा और इंश्योरेंस प्रीमियम दिया एक साल का 20,000 रुपये। ये जो एक साल का प्रीमियम 20,000 रुपये हमने भरा है उसके अंदर including premium of 12,000 per annum paid up to 30 September 2021, इसमें से 12,000 रुपये का प्रीमियम ऐसा है, ध्यान दीजिए 12,000 का प्रीमियम ऐसा है जो हमने 30 सितंबर तक दे दिया। फिर क्वेश्चन कह रहा है बताइए इसकी एडजस्टमेंट एंट्री या समायोजन प्रविष्टि क्या होगी। इसका मतलब क्या है, जब आप फाइनल अकाउंट्स बनाते हैं, profit and loss balance sheet बनाते हैं, तो वहां पे आपको कुछ एडजस्टमेंट एंट्री करनी पड़ती है। आप सबको याद है, वहां पे आप प्रीपेड, आउटस्टैंडिंग इनकी एंट्री करते हैं, अक्रूवल वगैरह की, तो उसके लिए ये क्वेश्चन पूछ रहा है। अब इस मुद्दे को समझें कि इसमें हो क्या गया, तो पहले इसको क्लियरली हम लोग समझते हैं। देखो, क्वेश्चन ये है हमारा कि एक साल के लिए हम लोगों ने बारह हज़ार रुपये का प्रीमियम दिया, ठीक है, और बारह हज़ार रुपये का प्रीमियम जो दिया उसकी वैलिडिटी है अगले साल की तीस सितंबर तक, तो तीस सितंबर 2021 तक की वैलिडिटी है। लेकिन हमारा जो वित्त वर्ष है, ये हमारा फाइनेंशियल ईयर है, हमारा फाइनेंशियल ईयर मान लो कि एक अप्रैल से शुरू होता है तो एक अप्रैल 2020 से शुरू होता है और यहाँ पे इकतीस मार्च 2021 को ख़त्म हो जाता है। लेकिन ये जो प्रीमियम है ये इकतीस मार्च 2021 तक का नहीं है, ये तो आगे चल रहा है, ये तो यहाँ तक का दे दिया आपने तीस सितंबर तक का। अब अकाउंटिंग के अंदर आपको पता है कि अकाउंटिंग में एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं अवधि की अवधारणा, एक कॉन्सेप्ट है जिसका नाम है मिलान की अवधारणा, मैचिंग कॉन्सेप्ट। मैचिंग कॉन्सेप्ट हमारा ये कहता है कि अगर रेवेन्यू बारह महीने की दिखाई है तो उसी पीरियड के मैचिंग खर्चे आपको दिखाने हैं। अब यहाँ पे क्या है, इनकम तो आप लिखोगे इतने पीरियड की, लेकिन ये खर्चा जो तीस सितंबर तक का है इसको यहाँ पे लिखना गलत है, ये नहीं लिख सकते। यहाँ पे पेमेंट कितना किया, बारह हज़ार, तो हम बारह हज़ार के दो टुकड़े करेंगे, जितना खर्चा इस साल का है वो इस साल प्रॉफिट लॉस में आएगा और बाकी जो खर्चा है उसको हम लोग नाम दे देंगे प्रीपेड, ठीक है। तो अब देखो बारह महीने का खर्चा अगर बारह हज़ार रुपये है तो इसको हम लोग डिवाइड कर लें, बारह हज़ार डिवाइड बाय बारह, तो एक महीने का खर्चा निकला है, एक महीने का खर्चा हो गया एक हज़ार। अब ये देखो कि अगले साल कितना एडवांस दे दिया हमने, इकतीस मार्च के बाद सितंबर तक काउंट करो तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, छः महीने, छः महीने के पैसे एडवांस दे दिए। अगर मैं इसको काट के छोटा करूं तो छोटा करने भी आ जाता है छः हज़ार। इसका मतलब है कि जो बारह हज़ार मैंने दिए उसमें से छः हज़ार रुपये प्रीपेड है, ठीक है। अब प्रीपेड की एडजस्टमेंट करनी है, प्रीपेड की एडजस्टमेंट कैसे करेंगे उसको हम लोग समझते हैं ज़रा। जिस दिन आपने ये पेमेंट किया होगा, पेमेंट करते समय हम लोग क्या एंट्री करते हैं, पेमेंट किया तो उस दिन खर्चा हुआ, खर्चा करने के समय आपने लिख दिया होगा इंश्योरेंस प्रीमियम अकाउंट डेबिट, तो उस दिन आपने लिखा होगा खर्चे का नाम debit, insurance premium account debit. बारह हज़ार का खर्चा किया तो बारह लिखा होगा, insurance premium account debit to cash, पैसा गया तो टू कैश लिख दिया बारह हज़ार, ये लिख दिया। एक साल पूरा होने पे हम लोग इस खर्चे को ट्रांसफ़र करते हैं लाभ हानि खाते में। जिस दिन इसको लाभ हानि खाते में ट्रांसफ़र करेंगे उस दिन हम लोग लिखेंगे profit and loss account debit to insurance premium, profit and loss account debit to insurance premium, ये लिखना है। अब यहाँ पे अगर मैं लिख दूं profit and loss account debit बारह हज़ार, इंश्योरेंस प्रीमियम बारह हज़ार, तो ये एंट्री गलत हो जाएगी। गलत क्यों हो जाएगी? इस एंट्री की वजह से लाभ हानि खाते में बारह हज़ार चला जाएगा, जबकि लाभ हानि खाते में हमें भेजना कितना है, सिर्फ छः हज़ार। जो अगला छः हज़ार है वो तो प्रीपेड है। तो उस हम इस एंट्री में यहाँ पे एक और चीज़ घुसा देंगे बीच में और हम लोग लिख देंगे prepaid insurance premium account debit छः हज़ार। अब <clears throat> इसको मैंने एक एंट्री में करके दिखाया, मैं इसको दो टुकड़ों में तोड़ भी सकता हूँ, तो दो टुकड़ों में तोड़ के देख लेते हैं। तो देखो बारह हज़ार का जो बीमा प्रीमियम दिया उसके भुगतान के बाद में वर्ष के अंत में उसकी दो एंट्रीज होंगी। दो एंट्री कौन कौन सी होगी? एक तो होगी ट्रांसफ़र एंट्री, ट्रांसफर एंट्री का मतलब है इसको लाभ हानि खाते में भेजना है, तो लाभ हानि खाते में भेजने के लिए हम लोग लिखेंगे profit and loss account debit to insurance premium. एक तो ये लिखेंगे छः हज़ार रुपये हमने लाभ हानि खाते में भेज दिए। दूसरा एक समायोजन करना पड़ेगा, समायोजन करने के लिए हम लोग लिखेंगे प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट डेबिट और टू लिख देंगे इंश्योरेंस प्रीमियम। ये आ जाएगा कितना, छः हज़ार और छः हज़ार। तो ये हमारी एंट्री है। अब इस एंट्री को देखते हैं कि हमारे ऑप्शंस में कहाँ है। तो ऑप्शन में देखो पहला विकल्प दे रखा है prepaid insurance account, prepaid insurance premium account debit to insurance premium, एक हो गया। दूसरा ऑप्शन देखिए insurance premium account debit to bank account, amount देखिए कितना है बीस हज़ार, ये तो गलत है। फिर insurance premium account debit to prepaid, ये भी गलत है। Prepaid insurance premium account debit to insurance, तो ये एंट्री ठीक है, ये एंट्री ठीक है, लेकिन साथ में अमाउंट भी देखिए तो पहले वाली एंट्री के अंदर यहाँ पे अमाउंट छः हज़ार है, यहाँ पे बारह हज़ार, बारह हज़ार वाला ऑप्शन गलत है, छः हज़ार वाला ठीक है। इन दोनों में अकाउंटिंग सेम हुई है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारे लिए वन। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग सा इजी सा question. Credit sale of 200 has been credited to sales account and also to sundry debtors account. Which of the following is correct rectification entry? Question कह रहा है कि दो सौ रुपए की उधार बिक्री की और उसको दो जगह क्रेडिट कर दिया। दो जगह कहाँ क्रेडिट किया? क्वेश्चन कह रहा है कि उसको सन्ड्री डेटर्स अकाउंट में देनदार खाते में भी क्रेडिट कर दिया और इसके साथ में विक्रय खाते या सेल में भी क्रेडिट कर दिया। अब आपको इसको सुधारना है, सुधारने की एंट्री क्या होगी? तो देखो सुधारते हैं इसको। इसको कैसे सुधारेंगे? सबसे पहले समझिए कि जब उधार बिक्री होती है तो एंट्री होती क्या है। उधार बिक्री जब होती है तो उधार बिक्री की एंट्री हम लोग करते हैं सन्ड्री डेटर्स या debtors account debit, debtors account debit to sales account. ये एंट्री हम लोग करते हैं अगर सही करते तो। अब इस एंट्री में देखा जाए तो सेल अकाउंट क्रेडिट में जाना चाहिए था और डेटर्स अकाउंट डेबिट में जाना चाहिए था, लेकिन हमने क्या किया, सेल को भी क्रेडिट कर दिया, इसको भी क्रेडिट कर दिया। तो सेल क्रेडिट होना था, क्रेडिट हुआ है, ये तो गलत है ही नहीं, ये तो ठीक है। ठीक किसको करना है, डेटर्स को। डेटर्स को जिसको डेबिट करना था उसको क्रेडिट कर दिया। तो इसको सुधारने के लिए हम क्या करेंगे, तो डेटर्स को डेबिट करना था, हमने नहीं किया, अब कर दो, तो आप कर दो डेटर्स अकाउंट डेबिट। सुधार प्रविष्टि के लिए हम लोग यूज क्या करते हैं, सस्पेंस अकाउंट। तो debtors account debit to suspense account, ये एंट्री हो जाएगी और ये हमारी सुधार की प्रविष्टि है। अब अपने ऑप्शंस में देखते हैं, ऑप्शन में कहीं पे है क्या ये, तो ऑप्शन में देखो <clears throat> sale account debit to suspense account, ये तो गलत है, सेल अकाउंट तो ठीक था, इसका तो कुछ करना ही नहीं था। Debtors account debit to suspense account, ये बिल्कुल ठीक है। फिर suspense account to sundry debtor, ये गलत है। सन्ड्री डेटर टू सेल, ये भी गलत है। तो सही एंट्री कौन सी हुई, ये। ये तो हो गया कि अकाउंटिंग क्या होगी। अब आप ये देखो कि इस अकाउंटिंग के अंदर सामने पैसे कितने आएंगे वो बहुत अहम है। इन्होंने क्या किया, इस क्वेश्चन को कमजोर कर दिया, यहाँ पे सब जगह 400 का ऑप्शन दे दिया, यहाँ पे यही एंट्री एक बार रिपीट करके 200 का ऑप्शन और दे देते तो कई बच्चे गलती कर बैठते। अब यहाँ पे देखिए कि अमाउंट कैसे आया। देखो।
देखो समझना जरा इस बात को, हम लोगों ने डेटर्स अकाउंट को गलती से क्रेडिट कर दिया, कितना क्रेडिट किया, 200। अब हमें इसको सुधारना है, तो सुधारने के लिए मैं क्या करूं, सुधारने के लिए मुझे डेटर्स अकाउंट को डेबिट करना पड़ेगा। अब सोचो अगर डेटर अकाउंट को मैं डेबिट कर दूं 200 रुपये से तो सुधार हो जाएगा क्या? नहीं। डेटर्स अकाउंट को 200 से डेबिट करते ही ये क्रेडिट और ये डेबिट आपस में कट जाएगा और डेटर अकाउंट का शेष कितना हो जाएगा, जीरो। ये तो गलत है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जो क्रेडिट वाली गलती है उसको सुधारने के लिए डेटर्स अकाउंट को 200 रुपये डेबिट करना पड़ेगा, उसके बाद सही एंट्री करने के लिए 200 रुपये और डेबिट करना पड़ेगा, तो प्रैक्टिकली अमाउंट कितना हो जाएगा, 400। इसको मैं कई बार यूं भी कहता हूं कि जो गलती हो जाती है पहले उसको उल्टा करो, सुधारो, तो क्रेडिट को एक बार डेबिट करो 200 रुपये से तो पुरानी गलती खत्म। अब सही से लिखने के लिए 200 रुपये फिर से लिख दो और 200 200 दो बार लिखोगे तो राशि आ जाएगी 400 रुपये। ये हमारा आंसर है। तो ये हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट पे दे, देखते हैं ज़रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और मेरे से पहले आंसर बताइए, मेरे से पहले आप आंसर बता के चलेंगे, समझेंगे चीज़ों को कि किस तरह से होता है, तो थोड़ा सा आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। और अगर आपका आंसर मैच ना करे मेरे से तो थोड़ा सा समझिएगा कि मैंने किस तरह से उसको डील किया। क्वेश्चन है अगला, which is a social factor of economic growth, आर्थिक वृद्धि का सामाजिक तत्व कौन सा है? तो देखिए आर्थिक वृद्धि का सामाजिक तत्व कौन सा है, अगर इस बात को समझना हो तो इसका मतलब है कि आर्थिक वृद्धि के कई सारे तत्व होते हैं, जिसमें से राजनीतिक तत्व, सामाजिक तत्व, मौद्रिक तत्व, गैर मौद्रिक तत्व, कई सारे हो सकते हैं। यहाँ पे जो फैक्टर दिए हैं इनमें से हमें पहचानना है कि सोशल फैक्टर कौन सा है। अब ये क्वेश्चन कहने को इकोनॉमी के सब्जेक्ट से आया है, लेकिन इकोनॉमिक क्वेश्चन नहीं है, ये कॉमन सेंस का सवाल है। अगर आप कॉमन सेंस से काम करते हैं तो क्वेश्चन आपका कभी गलत हो ही नहीं सकता। कैसे मैं करके दिखाता हूँ आपको, देखो इन फैक्टर्स के नाम पढ़ो। पहला है कास्ट सिस्टम या जाति व्यवस्था, दूसरा है मुद्रास्फीति, फिर लिखा हुआ है कॉस्ट या लागत, और चौथा लिखा हुआ है प्राइस या मूल्य। इनमें से सामाजिक तत्व बताना है। तो क्या महंगाई सामाजिक तत्व है क्या? समाज से जुड़ी चीज़ें नहीं, ये तो अर्थव्यवस्था की आर्थिक चीज़ें हैं। लागत आर्थिक है, मौद्रिक है, मॉनेटरी है, प्राइस भी आर्थिक है, तो कौन सा बचा? जाति। तो जाति व्यवस्था इसका आंसर हो जाएगा कि ये हमारे लिए एक सामाजिक फैक्टर है। नेक्स्ट देखते हैं जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following factor is not included, which of the following factor is not included in the economic factor affecting consumer behaviour. निम्नलिखित में से कौन सा घटक उपभोक्ता व्यवहार को प्रभावित करने वाला आर्थिक घटक नहीं है? अब जैसे पिछला क्वेश्चन था, ये एब्सोल्युटली वैसा का वैसा क्वेश्चन है। नीचे जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से आपको छांट के बताना है कि कौन सा आर्थिक घटक नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें से तीन चीजें आर्थिक होंगी। आर्थिक वो होती हैं जिनका अर्थ से रुपए पैसे से लेना देना है, एक ऐसी होगी जिसका रुपए पैसे से कोई वास्ता नहीं है। तो पहला है पर्सनल इनकम। पर्सनल इनकम में आय आ रही है और इनकम तो हमेशा मौद्रिक पैसे में होती है, आर्थिक होती है, तो ये तो गलत जवाब हो गया।
लिक्विड एसेट, तरल संपत्तियां, तरल हो गैर तरल हो, संपत्ति का भी एक मूल्य होता है, इसलिए ये भी यहाँ पे कवर नहीं होगी। फिर लिखा हुआ पारिवारिक आय, पारिवारिक आय में भी तो इनकम वर्ड आ रहा है, परिवार ने दस हजार रुपये कमाए, परिवार ने पचास हजार कमाए, तो ये भी गैर मौद्रिक नहीं मौद्रिक है, तो ये तीनों तो आर्थिक हो गए। एक बच गया यहाँ पे पर्सनैलिटी या व्यक्तित्व है। क्या कभी ऐसा तोला है कि आपकी पर्सनैलिटी पाँच हजार रुपये की है या आपकी पर्सनैलिटी तो पाँच लाख की है? नहीं, तो पर्सनैलिटी मौद्रिक या आर्थिक नहीं होती, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा ये कौन सा है? पर्सनैलिटी। कंज्यूमर की पर्सनैलिटी उसके जो कंज्यूमर बिहेवियर है, उसका उपभोक्ता व्यवहार है, उसको प्रभावित करती है, लेकिन ये आर्थिक नहीं है। उपभोक्ता के व्यवहार को, जैसे उपभोक्ता जाके बाजार में कितना खर्चा करेगा, कौन सी चीज़ों को खरीदेगा, मांग कम होने पे कैसा रिएक्ट करेगा, इसके लिए आर्थिक तत्व काम करते हैं। जेब में पैसा कम है तो वैसा ही काम करेगा, सैलरी बढ़ गई वैसा ही काम करेगा, लेकिन ये तत्व भी काम करता है जबकि आर्थिक तत्व नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Revolution in agriculture in India is known as, Bharat में कृषि के क्षेत्र में हुई क्रांति कौन सी थी? पहली बात तो ये कि आरपीएससी ने ये क्वेश्चन दिया तो सही, लेकिन इसका जो जवाब आरपीएससी ने माना मैं उस जवाब से सहमत नहीं हूँ। मैं बता देता हूँ कि आरपीएससी के हिसाब से इसका जवाब क्या है और मैं ये भी बता देता हूँ कि मैं उससे सहमत क्यों नहीं हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन समझिए दोबारा कि इनमें से कृषि क्षेत्र में कौन सी क्रांति हुई थी। क्रांतियों के नाम पढ़िए। पहला है व्हाइट रिवोल्यूशन। व्हाइट रिवोल्यूशन का मतलब हो गया श्वेत क्रांति। ये दूध के उत्पादन को बढ़ाने के लिए की गई थी, अमूल डेयरी के संस्थापक और वो सब आपको याद होंगे। उसके बाद में है रेड रिवोल्यूशन। रेड रिवोल्यूशन का संबंध दो चीज़ों से है। दो चीज़ें कौन कौन सी, एक तो मीट और एक टोमेटो, टमाटर। तो उन दोनों का उत्पादन बढ़ाने के लिए रेड रिवोल्यूशन लाया गया था। फिर आता है ब्लू रिवोल्यूशन या नीली क्रांति। ब्लू रिवोल्यूशन लाया गया था बेसिकली एक्वाकल्चर को बढ़ाने के लिए, मतलब मछली, क्रैब और वो आजकल लोग खाते रहते हैं ना सी फूड वगैरह, उन सबको बढ़ाने के लिए ये ब्लू रिवोल्यूशन था, नीली क्रांति हो गई। फिर आ गया हरित क्रांति जो गेहूं के उत्पादन को बढ़ाने के लिए था। अब मैं इस बात से सहमत क्यों नहीं हूँ, आरपीएससी ने आंसर माना चौथा हरित क्रांति। इस बात से सहमत मैं इसलिए नहीं हूँ क्योंकि जो टमाटर है, टमाटर का उत्पादन भी कृषि क्षेत्र के अंतर्गत ही आता है, इसलिए रेड रिवोल्यूशन जो है उसका संबंध भी कहीं ना कहीं कृषि क्षेत्र से हुआ। इसके अलावा अगर मान लीजिए कि हम व्हाइट रिवोल्यूशन की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि दूध उत्पादन और पशुपालन, मिल्क प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहा मैं, पनीर बनाने की बात नहीं कर रहा मैं, खोआ बनाने की बात नहीं कर रहा, घी की बात नहीं कर रहा, लेकिन जो दूध का प्रोडक्शन है, पशुपालन है, पशुपालन भी तो, एनिमल हस्बेंड्री भी तो कृषि का ही हिस्सा है, इसलिए व्हाइट रिवोल्यूशन वगैरह ये इसमें कंफ्यूजिंग एलिमेंट है। लेकिन जो आरपीएससी ने आंसर माना या इन चार में से बेस्ट आंसर कौन सा बनता है तो वो हरित क्रांति बनता है। आप जानते हैं कि हरित क्रांति के माध्यम से हमारे देश में गेहूं के उत्पादन को बढ़ाने का प्रयास किया गया था और उसमें स्वामीनाथन और इन सब का नाम आप सबने सुना है, तो फिलहाल उस पर ज़्यादा चर्चा करने का बेनिफिट है नहीं। नेक्स्ट देखिए। <clears throat> देखिए, इससे ज़्यादा इजी क्वेश्चन हो नहीं सकता। सवाल आया कि एस आप सभी सुनते हैं, स्पेशल जोन नाम सुनते हैं, इनमें से एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए स्पेशल जोन कौन सी है? तो देखिए, ये सब बच्चों को पता है, इसमें ज़्यादा कंफ्यूजन कुछ है ही नहीं। इन्होंने नाम जरूर चार बना के दिए, लेकिन आप सब जानते हैं एस का मतलब होता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन बीमारी क्या है? हम लोग ये चाहते हैं कि जब कोई बिजनेसमैन, जब कोई इंडस्ट्रियलिस्ट प्रोडक्शन करे, उत्पादन करे, तो उत्पादन करने के लिए बेस्ट क्वालिटी की सुख सुविधाएं उसको मिले, प्रोडक्शन फैसिलिटी बेस्ट हो। लेकिन उसके लिए करना क्या पड़ता है, हमारा देश आज विकसित नहीं है, डेवलप नहीं है, हमें पूरे देश को सुधारना पड़ेगा। पूरे देश में विकसित सुविधाएं देने के लिए, अच्छी सुविधाएं देने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए समय लगेगा, वो अभी हमसे नहीं हो पाता। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, उत्पादन के लिए, निर्यात के लिए, एक्सपोर्ट प्रोडक्शन के लिए एक एरिया को आइडेंटिफाई करते हैं, उस एरिया के अंदर एक्सपोर्ट से जुड़ी हुई सारी बेहतरीन सुविधाएं डेवलप करते हैं और वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ को कहते हैं कि आप वहाँ जाके उत्पादन कीजिए। जो वहाँ जाके प्रोडक्शन करता है उसको अच्छी सुविधाएं मिलती हैं, साथ में उसको ललचाने के लिए सरकार टैक्स में छूट देती है कि आपका इनडायरेक्ट टैक्स में छूट है, जीएसटी माफ़ है, इनकम टैक्स कम कर देंगे। तो वो जो एरिया है उसको हम लोग नाम देते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन, शॉर्ट में बोलते हैं एसईजेड। इनमें से सही ऑप्शन ढूंढे तो ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल ठीक बैठता है। नेक्स्ट देखिए, हिंदी में इसको बोलते हैं विशेष आर्थिक क्षेत्र, निर्यात प्रोत्साहन के लिए। उसके बाद में है which of the following is not included in the unorganised capital market. Question कह रहा है कि इनमें से असंगठित पूंजी बाजार में कौन शामिल नहीं है। ये क्या चीज़ है? सबसे पहले इस बात को समझिए कि कैपिटल मार्केट या पूंजी बाजार होता क्या है। देखिए, <clears throat> जब भी किसी कंपनी को बिजनेस करने के लिए पैसे चाहिए होते हैं तो उसको हम कैपिटल या पूंजी बोलते हैं। अब कंपनियों में कुछ पैसे तो उसके मालिक या स्वामी अपनी जेब से लगा देते हैं, लेकिन अगर मालिकों के पास पैसे नहीं हैं तो मालिक लोग कहीं जाके पूंजी इकट्ठी करेंगे। वो स्थान जहाँ पे मालिक लोग पूंजी जुटाने के लिए जाते हैं वो पूंजी बाजार कहलाता है। मतलब ऐसी जगह जहाँ से पूंजी प्राप्त कर सकते हैं। पूंजी प्राप्त करने की जगह पे दो लोग आके आपस में मिलते हैं, एक आदमी पैसे देता है और दूसरा पैसे लेता है। आसान भाषा में अगर मुझे उधार पैसे चाहिए तो मैं जहाँ जाके उधार पैसे लाऊंगा वहाँ पे एक व्यक्ति उधार देगा, एक व्यक्ति उधार लेगा। वो जो जगह है वो पूंजी बाजार कहलाती है। पूंजी बाजार या कैपिटल मार्केट के दो मेन स्वरूप हम लोग मानते हैं। एक को हम लोग बोलते हैं ऑर्गेनाइज, एक को बोलते हैं अनऑर्गेनाइज, संगठित और असंगठित। दोनों में क्या अंतर है? संगठित वो होता है जिसके लिए पहले से रूल रेगुलेशन बने हुए हैं, जिसका पहले से कोई रेगुलेटर या नियामक है जो नियमों के अधीन काम करता है। जैसे भारत में अगर पैसे उधार लेने हो तो आप बैंक से पैसे उधार ले सकते हो, बैंक का तो काम ही उधार देना है, लेकिन बैंक के ऊपर नियम लागू होते हैं। और हाल ही में पेटीएम पेमेंट बैंक का क्या हश्र हुआ नियम ना मानने पे, वो तो आपको पता है, इसलिए वो संगठित ऑर्गेनाइज हो गया। इसके जस्ट अपोजिट आप अपने किसी दोस्त से पैसे उधार ले लो, रिश्तेदार से पैसे उधार ले लो, पड़ोसी से उधार ले लो, भाई से ले लो, उनसे भी पैसे मिलेंगे, लेकिन उनके ऊपर कोई नियम कानून लागू नहीं होता। उनके लिए आरबीआई ने सर्कुलर जारी नहीं कर रखा कि अपने दोस्त को पैसे दोगे तो क्या नियम होंगे, वो अनऑर्गेनाइज है। तो हमें पहचानना है कि इनमें से अनऑर्गेनाइज कौन सा नहीं है। आसान भाषा में एक अनऑर्गेनाइज नहीं है, बाकी सब ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज है। तो पहला है मनी लेंडर, साहूकार।
साहूकार तो अनऑर्गेनाइज्ड ही होता है, इसका मतलब ये तो ठीक जवाब नहीं है। देसी बैंकर, देसी बैंकर पुराने ज़माने में देसी बैंकर पाए जाते थे जिनका पूरी तरह से काम ही पैसे उधार देना था, पैसे लेके बैठे रहते थे, कोई भी जाओ पैसे उधार ले लो, कुछ गिरवी रख दो, वो भी इसका जवाब नहीं हो सकता। फिर है सर्राफ, सर्राफ भी एक तरह से साहूकार को ही हम लोग बोलेंगे, वो भी उधार पैसे देने का काम करते हैं। तो ये तीनों के तीनों अनऑर्गेनाइज या असंगठित बैंकर हैं। कौन सा नहीं है? ऋण पत्र धारक। ऋण पत्र जारी करने के लिए हमें सेबी की गाइडलाइन फॉलो करनी पड़ती है, ऋण पत्रों के लिए हमें कंपनी अधिनियम की शर्तें माननी पड़ती हैं, उनके लिए हमें प्रॉपर आईपीओ निकालना पड़ता है, अनाउंसमेंट्स करने पड़ते हैं, ऋण पत्रों के लिए ट्रस्ट बनाना पड़ता है। इसका मतलब वो नियमों के अधीन चलते हैं, इसलिए वो हो गए ऑर्गेनाइज या संगठित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ज़रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> ए बी सी तीन साझेदार हैं और उनमें से एक साझेदार ए तीन हज़ार रुपये हर महीने की शुरुआत में आहरण करता है, विड्रॉ करता है। और फिर क्वेश्चन कह रहा है कि हम बारह परसेंट की रेट से ब्याज लेते हैं, तो आपको ये बताना है कि उसको इस पर कितना ब्याज देना पड़ेगा। तो देखो, अगर सवाल ये आ जाए कि तीन हज़ार रुपये एक बार निकालता है तब तो आसान है, तीन हज़ार रुपये जिस महीने निकाले वहाँ से साल में जितने महीने बचे उसका ब्याज निकाल दो। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है वो तो हर महीने निकालता है, हर महीने भी कब निकालता है? महीने की पहली तारीख को। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, हमेशा ये देखिए कि जब उसने पैसे निकाले उसके बाद में साल के कितने महीने बचे हुए हैं। तो उसने पैसे निकाले मान लो साल की शुरुआत में, हर महीने की शुरुआत में, तो हर महीने की शुरुआत में निकाले तो जनवरी में पैसे निकाले तो पूरा जनवरी का महीना बचा रहेगा। तो इस तरह से बारह महीने रिमेनिंग होंगे। तो हमेशा जितने महीने बचे होते हैं उसमें एक जोड़ते हैं हम, तो बारह और एक कर दो कितना हो गया तेरह, तेरह को हम दो से भाग दे देते हैं तो ये आ गया साढ़े छः। ये आप ऐसे निकाल भी सकते हो या आप याद भी कर सकते हो। जैसे कोई महीने के अंत में पैसे निकालता तो महीने के अंत में निकालने पे कितने पैसे महीने बचेंगे, ग्यारह, तो इसको दो से भाग दे दो तो ग्यारह और एक बारह डिवाइड बाय दो हो गया है ना, छः महीने आ गया। तो इस तरह से निकाल सकते हैं या फिर आप याद करके भी रख सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर मंथ के शुरुआत में पैसे निकालता है तो साढ़े छः महीने का ब्याज उससे लिया जाता है। अब कैलकुलेट करके देख लो, तीन हज़ार रुपये उसने महीने के निकाले तो तीन हज़ार गुणा बारह परसेंट का मतलब हो गया बारह बटा सौ, कितने महीने का ब्याज निकालना है, साढ़े छः। यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखनी है, साझेदारी के अंदर जब आप साढ़े छः महीने का ब्याज निकालेंगे तो नॉर्मली साधारण ब्याज में हम ब्याज निकालते समय महीने ऊपर होते हैं तो नीचे डिवाइड बाय बारह करते हैं, यहाँ पे बटा बारह नहीं करना है। इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करोगे तो जो जवाब आएगा वो आ जाएगा तेईस सौ चालीस रुपये, दो हज़ार तीन सौ चालीस रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ज़रा। अच्छा, एक सलाह मैं आप लोगों को यहाँ पे दूंगा कि स्पेसिफिकली वो स्टूडेंट जिनका हिंदी मीडियम है वो थोड़ा सा ध्यान रखें। मैं समझता हूँ कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट को इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ी सी समस्या आती है, लेकिन जब ऐसी कोई दिक्कत आती है आपको तो तो थोड़ी उस समस्या को झेलते हुए इंग्लिश में क्वेश्चन ज़रूर पढ़ लीजिए। कई बार ऐसा होता है कि इंग्लिश का क्वेश्चन और हिंदी का क्वेश्चन दो अलग अलग मीनिंग दे रहे होते हैं और देखिए बाद में कोर्ट कचहरी करना, बाद में विवादों में पढ़ना, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। उस समय आप दोनों को ठीक से पढ़ लो और इंग्लिश के क्वेश्चन को सही मान के आंसर डील कर लो तो आपका काम बन जाएगा। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है, मेरे से पहले पहले आप करते रहिएगा और सही जवाब कमेंट में लिखते रहिएगा। क्वेश्चन है, an amount set aside to meet non liability is known as, किसी ज्ञात दायित्व की पूर्ति के लिए पृथक से रखी गई राशि क्या कहलाती है? तो देखिए ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो घूम घूम के सारी परीक्षाओं में आता रहता है और मैं हमेशा कहता हूँ कि पेपर का लेवल बड़ा इजी होता है इसका। अगर आप टू द पॉइंट पढ़ के चलें, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट के अंदर घुस के हमारे सवाल आते ही नहीं है, तो जो टॉप कंटेंट है आपका, टॉप कॉन्सेप्ट है, वो आपको ठीक से पता हो तो आप सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। इसका सही जवाब होगा प्रावधान या प्रोविज़न। उसके बाद प्रोविज़न या प्रावधान को आयोजन भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, What was initial problem noticed when the new economic policy started in 1991? उन्नीस सौ इक्यानवे में जब नई आर्थिक नीति लागू हुई उस समय सबसे ज़रूरी समस्या क्या थी? यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है इनिशियल प्रॉब्लम। इनिशियल का मतलब होता है प्रारंभिक, कि प्रारंभिक समस्या क्या थी, और यहाँ पे लिखा हुआ है कि सबसे ज़रूरी समस्या क्या थी। तो दोनों बातों में थोड़ा फ़र्क आ जाता है। लेकिन अगेन ये जो क्वेश्चन है ये एक तरह से डिस्प्यूटेड क्वेश्चन बन सकता था, हालांकि इस पर कोई डिस्प्यूट हुआ नहीं, आरपीएससी ने इसका आंसर दे दिया और बच्चों ने सही मान लिया और लोगों ने इस पर ज़्यादा डिस्प्यूट रेज किया नहीं। बट ये क्वेश्चन बहुत क्लियर नहीं था। कैसे? जब हमारे 1991 में एलपीजी रिफॉर्म लागू हुए थे, आपने सबने नाम सुना है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, जिसको हम हिंदी में उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण बोलते हैं। वो जब लागू हुए तो भारत की अर्थव्यवस्था में कोई भी ऐसी इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं थी जो नज़र नहीं आ रही थी। मतलब सभी आर्थिक समस्याएं देखने को मिल रही थी और कोई समस्या एक दूसरे से छोटी या बड़ी नहीं थी। भारत के पास में फॉरेन करेंसी का क्रंच था, विदेशी मुद्रा खत्म हो चुकी थी, आयात के बिल चुकाने के पैसे नहीं थे, सात दिन के पैसे हमारे पास टोटल बचे थे। हमारे पास देश में उस समय ऊंची मुद्रास्फीति, हाई इन्फ्लेशन था। इसके अलावा हमारे पास में उस समय ऊंचा राजकोषीय घाटा, हाई फिस्कल डेफिसिट था। इसके अलावा उस समय हमारे पास में जो फॉरेन के कर्जे हमने ले रखे थे उन कर्जों के ब्याज तक चुकाने के पैसे नहीं थे। तो कई समस्याएं थी। तो उस हिसाब से ये सारी समस्याएं इकोनॉमी में देखने को मिली। लेकिन और उस समय भारत में टैक्स के रेट बहुत ऊंचे हुआ करते थे। लेकिन इन सब में से किसी एक को चुनना हो कि सबसे बड़ी समस्या क्या थी या उस समय ऐसी कौन सी समस्या थी जिसके बिना सब खत्म हो जाना था, तो वो था फॉरेन करेंसी क्राइसिस या विदेशी मुद्रा का संकट। मैंने आपको बताया कि विदेशी मुद्रा का संकट इस कदर था भारत में कि निर्यात हो नहीं रहे थे, जिसकी वजह से विदेशी मुद्रा आ नहीं रही थी। आयात हम कच्चे तेल का बहुत कर रहे थे, जिसकी वजह से खूब डॉलर जा रहे थे और हालात ये हो गए थे कि अगले सात दिन के आयात के पैसे देने के हमारे पास क्षमता नहीं बची थी और बड़ी मुश्किल से हमने आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक इन सब से मदद लेके जैसे तैसे काम चलाया था। तो सही आंसर होगा थ्री।
तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का जो ये सेशन है वो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। इसी तरह से आने वाली इस सीरीज़ में मैं और क्वेश्चंस आपके लिए लेके आता रहूँगा। कोशिश करेंगे हम लोग कि इसको और बेहतर आपके साथ करते रहें, जिससे रोज़ आपके अंदर इंप्रूवमेंट आए, रोज़ आपको कॉन्फिडेंस आए कि हम इन क्वेश्चंस को आराम से कर सकते हैं। और अब की बार ये जो फर्स्ट ग्रेड भर्ती है इसमें व्याख्याता के पद पे मैं ज़रूर बैठूंगा। मैं बैठूंगा से मतलब है आपकी बात कर रहा हूँ मैं, तो ये कॉन्फिडेंस मन में लाइए कि ये सीट अब की बार आपकी है, किसी कीमत पर आप छोड़ेंगे नहीं और मेरी तरफ से जो बेस्ट पॉसिबल होगा वो मैं कराता रहूँगा। क्वेश्चन के साथ साथ हम लोग ऑलरेडी इसके लिए एक लाइव कोर्स स्टार्ट कर चुके हैं, तो आज ही उस लाइव कोर्स से जुड़ें और अपनी तैयारी को एक नया आयाम दें। लाइव कोर्स के अंदर आपको क्लास लाइव फॉर्मेट में और उसके साथ में नोट्स वगैरह सब अवेलेबल होंगे और हर चैप्टर के एंड में आपको उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए जाएंगे। वो क्वेश्चन, ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इनमें से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ले लेंगे, वहाँ पे कुछ और क्वेश्चन भी ऐड ऑन करके आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे सॉल्व करा देंगे, जिससे सारा कॉन्सेप्ट आपका रिवाइज हो जाए। इस संबंध में कोई ज़्यादा जानकारी अगर आपको चाहिए तो हमारा नंबर है nine five double eight two three double eight one five, वहाँ से आप जानकारी ले सकते हैं। SAFAL STEPS के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से भी आपको जानकारियाँ मिलती रहती हैं। और इसके साथ साथ जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसको भी अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो उसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हम लोग मिलते हैं रिजल्ट के बाद। धन्यवाद।